हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Tech Raghav YouTube channel में। मैं बबलू राघव। दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप परमानेंटली फोन पे का अकाउंट कैसे डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप फोन पे यूज करते हैं और आप अपने अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको फोन पे का एप्लीकेशन जो है वो ओपन करना है। इस तरीके से आप जैसे क्लिक करेंगे तो ये ओपन होगा। यहाँ पर आप अगर पासवर्ड लगाते हैं तो वो आप ओपन कर लीजिए। इसके बाद में यहाँ पर आप ऊपर देखिए, यहाँ पर आपका लोगो होगा। मैंने यहाँ पे लोगो नहीं लगा लगा रखा है। फिर यहाँ पर आपका लोकेशन आएगा, यहाँ पे स्कैन करने के लिए है और यहाँ पे नोटिफिकेशन के लिए, और सबसे एंड में जो है वो हेल्प वाला है। आपको इस पर क्लिक करना है। जैसा आप इस पर क्लिक करेंगे तो फिर आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर ये हिंदी में है, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप अपनी मनपसंद लैंग्वेज जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। हमने यहाँ पे ये इंग्लिश पे क्लिक कर दिया। इसके बाद में आपको करना क्या होगा, आपको हल्का सा यहाँ पे नीचे आना है और यहाँ पे आप ऑप्शन देख रहे हैं my account and KYC, आपको इस पे क्लिक करना है my account and KYC पर। जैसे आप क्लिक करेंगे फिर आपके सामने इस तरीके का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे देखिए my profile, my PhonePe account details और केवाईसी। तो आपको सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है my phone pe account details पर। क्लिक करने के बाद में फिर आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं। तो आपको अकाउंट डिलीट करने के लिए आपको सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देखिए deleting my PhonePe account, जैसा भी सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, I want to change my PhonePe mobile number, I have another PhonePe account, I am not happy with PhonePe. तो आपको यहाँ पर सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, I have another PhonePe account. जैसा इस पर क्लिक करेंगे तो नीचे और ऑप्शन आते हैं, तो आपको फिर नीचे आना है। इस तरीके से आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको लास्ट में एक ऑप्शन मिलेगा डीएक्टिवेट phone pe account. तो फिर आपको डीएक्टिवेट phone pe account पर क्लिक करना है। इस पे आप क्लिक करेंगे, हल्का सा वेट करना है, फिर आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपसे लैंग्वेज भी पूछ सकता है। यहाँ पे ये ऑटोमेटिक मेरा हिंदी यहाँ पर आ चुका है। अब इसके बाद में आपको करना क्या है, ये मैंने हिंदी इसीलिए किया है, अगर आप चेंज करना चाहें तो आप चेंज लैंग्वेज पे क्लिक करके चेंज कर सकते हैं। हिंदी ये इसलिए है क्योंकि मैं आपको सही तरीके से समझा सकूं। यहाँ पर आप देखिए इन्होंने बोला है बबलू राघव, कृपया ध्यान दें कि आप डीएक्टिवेट करने के बाद इस मोबाइल नंबर के लिए अपने phone Pe account को फिर से एक्टिवेट नहीं कर सकते। क्या आप अभी भी अपने फोन पे खाते को डीएक्टिवेट करना चाहते हैं? यहाँ पे नीचे दो ऑप्शन दिए हैं, एक तो है नहीं, मैं अपने फोन पे खाते को एक्टिवेट नहीं करना चाहता या चाहती हूँ। दूसरा है हाँ, मैं अपने फोन पे खाते को डीएक्टिवेट करना चाहती हूँ। इसका मतलब ये है कि अगर आप अपने अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। हाँ, मैं अपने फोन पे खाते को डीएक्टिवेट करना चाहता हूं या चाहती हूं। अगर आपने जैसे इस पे क्लिक कर दिया तो आपका अकाउंट जो वो डिलीट हो जाएगा और जिस मोबाइल नंबर से आपने phone Pe account बना रखा है उस नंबर से आप फिर कभी भी अपना दूसरा जो है वो phone Pe account नहीं बना पाएंगे। इसीलिए यहाँ पर ये बोल रहा है अगर आप डिलीट करना चाहते हैं तो आप हाँ मैं अपने फोन पे खाते को डीएक्टिवेट करना चाहता हूं, आपको सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। तो इसलिए मैं डिलीट नहीं कर रहा हूं क्योंकि मेरा ये नंबर मैं इसी से ये phone Pe account चलाता हूं। अगर आप ब्लॉक करना चाहते हैं, कुछ समय के लिए आप phone Pe account छोड़ना चाहते हैं तो उसके लिए आप ब्लॉक कर सकते हैं। बैक आइएगा, बैक आएंगे आप, यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है ब्लॉकिंग अनब्लॉकिंग my account, इस पे क्लिक कीजिए। यहाँ पर आप देख रहे हैं how do I block my account. अगर आप ब्लॉक करना चाहते हैं तो फर्स्ट वाले पे क्लिक करें। अगर आपने ब्लॉक कर दिया है, आप अनब्लॉक करना चाहते हैं तो सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। तो इस तरीके से आप फोन पे का अकाउंट जो है वो परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको लोगों को पसंद आए तो Like कीजिए और कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.